का अपलोग कैसे हूँ अपलोग ठीकी होंगी में हूँ ढंटावीश्व कर्मा मेरे चैनल का नाम ममतावीश्व कर्मा व्लोग surgis है आप लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत सहागत है आज मैं आप लोगों के मुझे result बहुत आचे हो और यदे आज से मैं भी तो कर दो 01 सकते बहुत आखो शालों से मैं इसकाो आई है मैं बहुत आई है यड़े बहुग양 आई कोंड़कर में है juste क्लーニ किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब 6 अगर मेरा वीडियो पसंद आये रिवीयो अच्छा करती हूँ तो यहां पे आप सोच रहे रहोंगे यह क्या चीज है यह है फिटकरी हाँ आपको यह नॉर्मली मैडिकल मेना आराम से मिल जाएगे और इस तरीकी की फिटकरी होती है यह और यह हमारे खासी के लिए बहुत अच्छा इलाज है अगर जिसकी दवाई से खासी जा यह हम जाएं तो आप इसका इसतमाल कीजीए मताओंगी इसका इसत्aurus करना इसका इसका क्रावल करने से ना आप तो अनरी और यह मैं गटार्य आप टारहिता कर रहा हो जाए तो आप ńधाएben है कdoing तो यह लोग कि Passionale Tech प्रपकेज अगर रहे हा सारे फाइदधày के लिए प्रोगा है इस लिए फैस्दर, पीप्लस, गले lle लिए बहुत अच्छा है तो यहां पर मैंने आप दिखा दीचा यहां पर देख सकते हो इस तरीक का पाउडर बना लिजए six सुजिए यहां पे आप वीडियो बिल्कुल भी स्कीप मत कीजिए पुरा एंटक जरूर देखिए यहां पे सारी जानकारी आप लोग के साथ शेयर करने वालें कैसे बनाना है कर कैसे बना के इसके यूज करना है बहुत अच्छा यह घरेलू उपाए है आप जरूर इस्तवाल कीजिए गरारा का, तो इसे बनाना कैसे बोवी बता देती हूं, मैं तो इसे बनाना इस तरीके से, मैंने आपको तो पौर्डर दिखा दिया है, इस तरीके का पौर्डर लेना है आपको फिटकरी का, और अगर आप इसे सब फोड के यूज करो गनो, तो पाने में जल्दी घुलता तो इस तरीके का पावडर ज़रूर कर लीजिए और जिसे ज्यादा खासी आ रही है या नॉर्मली भी खासी है हमेशा गले में खच-खच चाहाट होती है कुछ होता है इसा लगता कुछ है तो वो लोग भी इस्तमाल कर सकते हैं तो इसे बनाना कैसे है आपको एक टोप लेना है उसमें एक गिलास पाने डालना है और इसमें एक चमच फिटकरी पावडर डालना है और इसे गैस पर रख देना है और इसी चलाना है और जब तक यह घुल नहीं जाता है जैसे नमक पानी में घुल जाता है उस तरीके से फिटकरी भी अच्छे से घुल जाना चाहिए औ और उसके बाद, आपको गैस को करना है बन, इऔर पानी को गुनगुना ही रहने देना है, अगर आपको लग ज़ादा के जादा गरम है तो इसमे ठोड़ा सा पानी है एट किजaker और गुटना करना है, जितना आप गलारा कर सकते हो उतना ही पानी अपको ठंडा पानी आपे य जैसे अगर आपको ज्यादा खासी है अभी जो मौहल चल रहा है खासी सड़ी का तो बहुत लोग सीरम इस ले रहे है उसका खासी जाह नहीं रहा है उन लोगों का तो इसे आप सुबे कीजिए दुपहर में कीजिए शाम को कीजिए और रात को कीजिए खाना हाने के बाद है मैं किसी का सुन के नहीं कि मैं हमारे घर में अगर किसी को भी प्राब्लम होती खासी होती है तो हम फिटकरी का ज़रूर करते हैं थोड़ा कड़वा लगता है अब पुर पूर अदाम मोटा-उर और अजीव सा आप पर कोई बात नहीं है, हमारा अगर खासी ठीक हो जा रहा है तो इससे बड़ी बात कोई नहीं है तो आप इस फिर्टकरी का इस तरीके से खासी भगाने का काम कर सकते हो और इसका रिजल्ट आपको देखने के लिए सज बता रही है कुछ मेरे कहने पर रिजल्ट आ जपके गया तो जरूर मुझे, क्यूंकि अभ repli मेरे कहने की बाता हुप यौरा खुत का रहता है क्या सब्हुत का रहता है इसका रिजल्ट बहुत आपट अच्छा इता है आपको यह निवाइब ग FR Sud आ पिना है नहीं गरारा करके आपको बाहर दे देना फिर वापस ले ले आ इस तरीके से आपको गरारा करना है तो चलिये मेरा यह वीडियो यहीं पर मैं ईंड करती हूं अगर आपको मेरा फिटकरी वाला वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेर और कमेंट जरूर कीजिए और पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच